नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके लाई हूँ एक ट्रेंडी घड़ी। ऐसा कि आप देख रहे हैं आजकल Resin बहुत चल रहा है, तो क्यों ना हम भी कुछ Resin का बनाएं। तो चलिए शुरू करते हैं Resin की घड़ी। तो इसके लिए मैंने MDF का एक Wall Clock लिया है और मैं इसको गैसों से सील कर रही हूँ। हमेशा आप ध्यान रखें, जब भी आप Resin वर्क करें उसको हमेशा पहले पेंट करें, उसके बाद ही उस पर वर्क करें, नहीं तो इसमें छोटे छोटे पोर्स होते हैं जो कि आपका Resin को सोख लेगा। मेरा ये सूख गया है बोर्ड। अब मैं उसको साइड से सील कर रही हूँ, क्योंकि जब मैं इस पर Resin डालूँगी और उसको ब्लो करूँगी तो आपका Resin जो है वो नीचे की तरफ ड्रिप करेगा, इसलिए वो नीचे की तरफ वो ड्रिप होके वहाँ ना आए, इसलिए पोर करूँगी। और मैंने इसमें टू इस टू वन का रेशियो लिया है। Two is to one means two part of resin and one part of Hardner. और मैं इसको अच्छे से मिला लूँगी और जब मैं मिला के के बाद मैं इसको थ्री पार्ट्स में डिवाइड करूँगी। फर्स्ट पार्ट सबसे ज़्यादा मैंने ब्लैक कलर का लिया है, सेकंड पार्ट मैंने गोल्डन कलर का लिया है और थर्ड पार्ट मैंने वाइट कलर का लिया है। और मैं अच्छे से इसको मिक्स कर दूँगी। आप ध्यान रखें, Resin वाली अपनी जो भी स्टिक है आप उसको रेज पिगमेंट में ना डालें, नहीं तो आपको ख़राब हो जाएगा पिगमेंट पूरा। और मैं धीरे धीरे करके एक लाइन जैसा बना के उसको धीरे धीरे मैं Resin को डालूँगी। आपको सारे Resin इसी तरह से डालने हैं धीरे धीरे, जैसा भी आपको डिज़ाइन चाहिए उसके अकॉर्डिंग। आपको पेशेंस रखने की इसमें बहुत ज़रूरत है। धीरे धीरे आप डालिए। आप ही देखते देखते दोस्तों मेरा चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर लीजिएगा, आपको इसमें बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस मिलेंगे। तो अब मैं इसको अपनी Icecream Sticks से स्प्रेड कर रही हूँ। देखिए मैंने बाकी के भी कलर डाल दिए हैं। अब मैं इसको अच्छे से ब्लो करूँगी हेयर ड्रायर से। आपके पास हेयर ड्रायर तो आप हेयर ड्रायर से कर लीजिए, नहीं तो आप इसमें स्ट्रॉ का भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें फूंक मार के भी इसको ब्लो कर सकते हैं। तो मैं इसमें मार्बल इफ़ेक्ट देने के लिए मैं इसको ब्लो कर रही हूँ। आप देख रहे हैं नीचे ड्रिप हो रहा है वो। अब मैंने इस पर छोटे छोटे ग्लास क्रिस्टल्स डाले हैं। It's up to you, आपको नहीं डालने हैं तो भी फाइन, बट मुझे थोड़ा सा एक एम्बोज इफेक्ट देना था कॉर्नर से उसके राउंड में, तो मैं इसको पूरे राउंड में इसमें ग्लास इफेक्ट डालूंगी। वो एम्बोज लुक देने के लिए ग्लास के ये छोटे छोटे टुकड़े डाल रही हूँ मैं। आपको चाहिए तो आप कुछ कुछ जगह ही डाल सकते हैं, अप टू you. आप देखिए मेरी घड़ी तैयार हो गई और चल भी रही है। अब मैं उसके कॉर्नर्स पर गोल्डन मेटालिक पेंट कर रही हूँ, एक्रिलिक पेंट।
जिससे कि वो बहुत जो ब्लैक लुक दे रहा है वो थोड़ा सा गोल्डन लुक से अच्छा आएगा। और मैंने इसको क्रिस्टल से भी हल्का सा ड्राई ब्रश दिया है और मैंने इस पर फोर जगह इसका चिपका दिया है। मैंने सारा चिपकाना अच्छा नहीं लग रहा था मुझे कि बहुत गोल्डन लुक आ रहा था, इसलिए मैंने फोर टाइप फोर जगह इसको चिपकाया है। तो आप देख सकते हैं मेरी घड़ी तैयार है। आप बताइएगा ज़रूर कमेंट सेक्शन में आपको कैसी लगी और शेयर और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। Thank you.